समेत पूरे एनसीआर में आसमान से बरसती आग का सामना करने का मजबूर हो गए। मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि गर्म हवाओं से होशियार रहने की जरूरत है। स्कूलों की छुट्टियां होने से पहले ही गर्मी ने लोगों को पसीना पसीना कर दिया है और घरों से बाहर निकलना मुश्किल कर दिया है। कई शहरों में अघोषित कर्फ्यू जैसे हालात दिखने लगे हैं। जरूरी काम न हो तो लोग घरों से बाहर नहीं निकलते, क्योंकि धूप केवल दोपहर के वक्त ही बेहाल नहीं कर रही, बल्कि सूरज निकलने के कुछ ही देर बाद बदन को जला देने वाली धूप परेशान करने लगती है। दोपहर के वक्त तो आसमान जैसे आग उगलने लगता है। गर्म हवाएं बदन पर ऐसे लगती हैं जैसे किसी भट्टी का गर्म धुआं झेलना पड़ रहा हो। मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि गर्म हवाएं अगले 2 दिन लोगों को और परेशान करती रहेंगी।
गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, कोशिश करते हैं निकलते ही नहीं हैं। बहुत ज़रूरी होता तभी निकलते हैं, वरना निकलते नहीं।
परेशानी का यह हाल केवल दिल्ली ही नहीं बल्कि पूर्व में बिहार तक, पश्चिम में राजस्थान के सबसे पश्चिमी छोर तक, उत्तर में जम्मू तक और दक्षिण में महाराष्ट्र तक बना हुआ है। बेहाल लोग सरकार से सड़क किनारे छांव का इंतजाम करने को कहने लगे हैं।
प्याव लगाए, पानी का प्रबंध करे, जैसे रैन बसेरा करती है वैसे कुछ स्थान बनाए, क्योंकि पेड़ कहीं पे है नहीं। आदमी को अगर चक्कर भी आ जाए, गिरना भी चाहे तो धूप में ही गिरेगा।
जहां तालाब और नहरें हैं वहां लोग डुबकी लगाकर ही गर्मी से राहत पाने की कोशिश कर रहे हैं। केवल दिल्ली की बात करें तो मई शुरू होने से पहले ही दिल्ली में अधिकतम तापमान 45 डिग्री के पार पहुंच गया था और मई में भी अधिकतम तापमान लगातार 40 से 45 डिग्री के बीच बना हुआ है। शुक्रवार को अधिकतम तापमान करीब 44 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। परेशानी इसलिए ज्यादा है क्योंकि न्यूनतम तापमान भी सामान्य से करीब 4 डिग्री ज्यादा बना हुआ है। शुक्रवार को न्यूनतम तापमान 30 डिग्री के करीब पहुंच गया। लोगों की मुसीबत गर्म हवाएं बढ़ा रही हैं। इस बार हवाएं धरती की सतह के बेहद करीब चल रही हैं, जिनकी रफ्तार 8 किलोमीटर प्रति घंटा के करीब है। जम्मू और कश्मीर में सर्दियों की राजधानी जम्मू का तापमान तो अभी से 40 डिग्री को छू गया है, लेकिन राहत की बात यह है कि सोमवार से दिल्ली नहीं देश के कई राज्यों का मौसम करवट लेने वाला है। और मौसम विभाग का अनुमान यह है कि सोमवार से देश के कई हिस्सों में एक साथ तूफान पहुंच सकता है। इसके पीछे वेस्टर्न डिस्टर्बेंस को वजह माना जा रहा है। गुजरात में तो मौसम विभाग ने लोगों को चेतावनी भी जारी कर दी।
3 दिन का वार्निंग भी दिया है for thunderstorm, lightning along with the gusty winds.
लेकिन मौसम केवल गुजरात में नहीं बदलेगा, बल्कि देश के कई राज्यों में एक साथ तूफान का असर देखने को मिल सकता है। इनमें पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, ओडिशा, राजस्थान और गुजरात शामिल हैं। इन सभी राज्यों में मौसम का मिजाज ऐसा बदलेगा कि अचानक इन जगहों पर तूफान पहुंच जाएगा। इस दौरान हवाओं की रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। अनुमान यह है कि इन सभी जगहों पर बारिश भी होगी, जिसके बाद तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। ये बारिश लोगों को गर्मी से बड़ी राहत देने वाली होगी।
हालांकि तूफान और बारिश के अलर्ट के साथ दिल्ली पर एक और खतरा भी है और वो है प्रदूषण बढ़ने का, क्योंकि दिल्ली में प्रदूषण एक बार फिर बेहद खतरनाक स्तर पर पहुंच चुका है। दिल्ली की हवा पर नजर रखने वाली संस्था सफर यानी system of air quality and weather forecasting and research के मुताबिक गुजरात और राजस्थान के कुछ इलाकों से धूल भरी आंधी चलने की वजह से दिल्ली में हवा की क्वालिटी एक बार फिर बेहद खराब हो गई। सफर के मुताबिक दिल्ली में हवा की क्वालिटी बताने वाले AQI का स्तर 408 दर्ज किया गया, जिसे प्रदूषण का गंभीर स्तर माना जाता है। बताया गया कि हवा में PM 2.5 और PM 10 की मात्रा अचानक कई गुना बढ़ जाने की वजह से हालात बिगड़े हैं। सफर ने प्रदूषण की इस मार से बचने के लिए लोगों को घर से बाहर नहीं निकलने की सलाह दी है। साथ ही लोगों से अगरबत्ती, मोमबत्ती या धुएं वाली दूसरी कोई चीजें नहीं जलाने की भी हिदायत दी गई है। प्रदूषण के खतरनाक स्तर पर पहुंच जाने की वजह से लोगों को खांसी, सांस लेने में दिक्कत के अलावा दूसरी परेशानियां भी हो सकती हैं। लेकिन दिल्ली तक आंधी, तूफान और बारिश के आने में अभी 2 दिन बाकी हैं और मौसम के मौजूदा हाल का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि जिन राज्यों से चंद रोज पहले फानी तूफान होकर गुजरा, वहां भी गर्मी ने लोगों को बेहाल कर दिया। इनमें एक झारखंड भी है, जहां फानी तूफान की वजह से जोरदार बारिश हुई थी, लेकिन अब देवघर की सड़कें भट्टी बनी हुई हैं। आसमान आग उगल रहा है। चेहरा ढके बिना खुले में निकलने की हिम्मत कम ही लोग कर पाते हैं। उनके लिए तकलीफ और भी ज्यादा है जिन्हें छोटे बच्चों को साथ लेकर धूप में निकलना पड़ रहा है। ओडिशा में मयूरभंज उन जिलों में है जहां फानी तूफान का असर सबसे ज्यादा रहा। मयूरभंज में भारी बारिश भी हुई थी, लेकिन अब तापमान 46 डिग्री के पार जा चुका है। एक शख्स ने तो लोगों को तपती गर्मी का हाल दिखाने के लिए धूप में ही ऑमलेट बनाकर दिखाया। तपती सड़क पर स्टील की प्लेट रखकर उसी में अंडा फोड़कर डाल दिया गया। थोड़ी देर उसने खुले में प्लेट रखी रहने दी और ऑमलेट बनकर तैयार हो गया। ऑमलेट बनाने वाले शख्स ने बाकायदा धूप में तैयार हुआ ऑमलेट खाकर भी दिखाया। तूफान गुजरे एक हफ्ता भी नहीं बीता और शहर में गर्मी ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया।
ये अंडा अभी आमलेट हो गया, इतना धूप है।
ना गर्मी तो ज़्यादा है, धूप का तेज भी ज़्यादा है।
देश के कुछ हिस्से तो ऐसे हैं जहां हर साल लोगों को सूखा झेलना पड़ता है, जिनमें महाराष्ट्र का मराठवाड़ा भी शामिल है। हर साल जून का महीना आते आते लोग बूंद बूंद पानी को तरस जाते हैं। मौसम की बेरुखी इस बार इन जगहों पर बीते सालों से भी ज्यादा है। इसीलिए मई का महीना शुरू होते ही इस बार औरंगाबाद में सूखे का संकट भी खड़ा हो गया है। लोगों के पास पीने तक का पानी नहीं बचा है। घरों में पानी के तमाम बर्तन खाली हो चुके हैं। टैंकर से पानी भेजने वालों की चांदी हो रही है। एक टैंकर के पहुंचते ही बर्तन हाथ में लेकर खड़े लोगों की लाइनें लग जाती हैं।
ये पानी पीने के लिए मिलता नहीं है, जानवरों को पानी मिलता नहीं है, बहुत परेशानी है।
औरंगाबाद का ये वो हिस्सा है जहां गर्मी से लड़ने के लिए लोगों के पास पानी की एक बूंद भी नहीं है। सबसे ज्यादा हैरान करने वाली तस्वीरें तो नासिक की हैं। हालात ऐसे हैं कि जमीन ही नहीं, कुएं भी सूख चुके हैं। पानी भरने के लिए महिलाओं और बच्चियों को कई किलोमीटर पैदल चलना पड़ता है। जान हथेली पर रखकर कुएं में उतरना पड़ रहा है। कुएं की तलहटी में थोड़ा सा पानी बचा है, जो शायद कुएं में आधा फीट तक भी नहीं पहुंच पा रहा।
इसलिए बर्तनों में पानी भरने के लिए कुएं में गहराई तक उतरना जरूरी है। वीडियो में रस्सी के सहारे पहले एक बच्ची और फिर एक महिला कुएं में उतरती दिखी। रस्सी पर जरा सा हाथ फिसल जाए तो जान तक जा सकती है, लेकिन जिंदा रहने के लिए भी पानी की जरूरत है। इसीलिए जान दांव पर लगाकर लोग इसी तरह कुएं में उतरते हैं। पानी भरने के बाद भी महिलाओं को धूप में कई किलोमीटर दूर तक पैदल जाना पड़ता है। ये हालत बीते सालों में मई के पहले हफ्ते में नहीं होती थी, लेकिन इस बार प्रचंड गर्मी ने अभी से लोगों को बेहाल कर दिया है। इंसान ही नहीं, जानवरों के भी जीवन पर आफत है। पुदुच्चेरी के चिड़ियाघर में तो जनवरी को जानवरों को बीमारियों से बचाने के लिए खास इंतजाम किए गए और जानवरों पर पानी की बौछार की जा रही है। मोर और दूसरे पक्षियों के पिंजड़ों पर थोड़ी थोड़ी देर में पानी बरसाया जा रहा है। तरबूज जैसे ठंडे फल थोड़ी थोड़ी देर में पक्षियों को खिलाए जा रहे हैं। पुदुच्चेरी के इस चिड़ियाघर में बड़ी संख्या में सांप और अजगर भी हैं। गर्मी से इन्हें बचाने के लिए थोड़ी थोड़ी देर बाद ही पानी से नहलाया जा रहा है। चिड़ियाघर के अधिकारियों का मानना है कि अगर इस तरह के इंतजाम न किए जाएं तो जानवरों की जान पर आफत आ सकती है।
We are maintaining as a rehabilitation center for this wildlife.
बंदर, हिरण, मोर, तमाम जानवरों को गर्मी से बचाने के लिए अलग अलग तरह के इंतजाम किए गए।